हेलो एवरीवन, मैं हूं प्रियंका और Simple Saral Kitchen में आपका स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं मूंगफली और तिल की चिक्की, जो मैं गुड़ से बनाऊंगी और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा क्रंची है, बिल्कुल भी दांतों में नहीं चिपकेगा। तो इसमें मैं वो सभी टिप्स बताऊंगी जिससे आपकी चिक्की बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। तो इस चिक्की को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है कच्ची मूंगफली, एक कप मैंने लिया है और इसको हमें रोस्ट करना है। तो ये पैन मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए और इसे हमें धीरे-धीरे चलाते हुए भून लेना है। इसमें तेल या घी कुछ भी हमें नहीं डालना है, ड्राई रोस्ट ही करना है और जब तक इसमें से चटकने की आवाज़ नहीं आ जाती है। तो पाँच मिनट मैंने इसे भून लिया है धीमी आंच पर ही और ये देखिए यहाँ पर ये चटकने लगा है, छिलका भी उतरने लगा है इस मूंगफली का। और रब करके देखेंगे तो ये देखिए छिलका भी निकल रहा है और बिल्कुल अच्छे से स्पॉट्स भी आ गए हैं। तो बस यहाँ पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको थोड़ा सा ठंडा होने देंगे और उसके बाद इसका छिलका उतार लेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक साफ़ टॉवल ले लिया है इसका छिलका निकालने के लिए। टॉवल पर मैंने इस तरीके से ये मूंगफली को रख दिया है और अब इस तरीके से रब करते हुए इसका छिलका उतार लेंगे। ये बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है। तो बस इस तरीके से रगड़ते हुए छिलके को हम रिमूव कर लेंगे। इससे गंदगी भी नहीं फैलती है, बहुत ही आसानी से छिलका उतर जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये आपको वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो इस तरीके से हम छिलके को रिमूव करेंगे। और दूसरा, आप इस तरीके का जो पोटैटो मैशर आता है उससे भी आप कर सकते हैं। तो इस तरीके से क्या होगा, छिलका भी उतर जाएगा और मूंगफली भी दो टुकड़ों में हो जाएगी। तो ये देखिए हो गया है। तब इसको हम इस तरीके से, जैसे हम पूरी छानते हैं उससे इसको छिलके को हम अलग कर लेंगे। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है। तो इस तरीके से हमें मूंगफली को अलग करना है। तो ये देखिए मूंगफली हमने अलग कर ली है। तो अब हमने लिया है ये सफ़ेद वाले तिल, तो मैंने तीन बड़े चम्मच लिया है। और इसको अच्छे से आप पहले देख लें, साफ़ कर लें, क्योंकि इसमें कंकड़ वगैरह होते हैं, तो उसको साफ़ कर लें। और दो से तीन मिनट तक धीमी आंच पर इसे भुनेंगे जब तक इसका हल्का सा कलर चेंज नहीं हो जाता। ये देखिए तीन से चार मिनट के बाद हल्का सा कलर चेंज हो गया है और ये फूल भी गए हैं। तो बस इससे ज़्यादा इसको हम नहीं भुनेंगे, इसको हम हटा लेते हैं वरना ये जल जाएगा। ये हमने हटा लिया है।
तो अब उसी सेम बर्तन में मैंने गुड़ लिया है, तो जिससे मैंने मूंगफली को नापा था उसी कप से मैंने डेढ़ कप गुड़ लिया है और उसे बिल्कुल छोटे-छोटे बारीक टुकड़ों में कट कर लिया है। और मेल्ट करने के लिए दो चम्मच पानी डाल देंगे। इससे बहुत ही आसानी से ये जो गुड़ है वो मेल्ट हो जाता है। आँच को हम धीमा ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा तेज़ नहीं करना है वरना गुड़ जल जाएगा नीचे से। तो ये देखिए एक मिनट के बाद गुड़ जो है मेल्ट होना स्टार्ट हो गया है इस तरीके से, और आपको चलाते ही रहना है। तो यहाँ पर तीन से चार मिनट हो गए हैं गुड़ को हमें पकाते हुए, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पाँच मिनट हो गए हैं गुड़ को पकाते हुए धीमी आंच पर ही। तब इसको एक बार हम चेक कर लेते हैं कि गुड़ हमारा जो है वो पका है या नहीं। तो कटोरी में थोड़ा पानी लिया है और उसमें इस तरीके से ड्रॉप डाल देंगे। थोड़ा सा इसको ठंडा होने देंगे और बीच-बीच में गुड़ को भी चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है वरना वो जल जाएगा। और इस तरीके से मैं आपको दिखाती हूँ इसको तोड़ करके। तो ये देखिए गुड़ जो है वो खिंच रहा है, टूट नहीं रहा है। देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये खिंच रहा है। तो इस अगर स्टेज पर आप इसमें चिक्की बनाते हैं ना तो ये हमारे दांतों में पूरा चिपक जाएगा और बर्तन में भी चिपक जाएगा। तो दो मिनट और हमने पका लिया है, उसके बाद फिर से चेक करेंगे। तो ये देखिए इसको थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं और इसे भी हमें चलाते रहना है बीच-बीच में। अब देखेंगे आप, ये देखिए ये टूट रहा है, जैसे कांच टूटता है वैसे ये टूट रहा है, खिंच नहीं रहा है। तो ये बिल्कुल परफेक्ट स्टेज है इसको पकाने का। तो ये देखिए हमने एक बार चला दिया है, गैस को हमने यहाँ पर बंद कर दिया है अब। तो अब गैस बंद करने के बाद इसमें दो चुटकी बेकिंग सोडा डाल देंगे, जो खाने का सोडा होता है वही डालना है। इससे बहुत ही बढ़िया हमारी चिक्की बनती है। इसको हम फटाफट से मिक्स कर लेते हैं इसके साथ में। आप देख सकते हैं हल्का हल्का ये फूलने लगा होगा, आप देख सकते हैं बहुत ही हल्का हो गया है ये। तो अब इसमें मूंगफली और तिल को हम डाल देते हैं और फटाफट से इसे हमें मिक्स कर लेना है और इसको हमें बिल्कुल भी ठंडा नहीं होने देना है। बहुत ही जल्दी आपको ये काम करना है वरना जो गुड़ है वो जमना स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पर। तो जल्दी जल्दी इसको मिक्स कर लें इस तरीके से। तो ये मैं इसको जल्दी से मिक्स कर ले रही हूँ। बस ध्यान रखना है इसको ठंडा होने नहीं देना है। तो ये देखिए अच्छे से हमने इसको मिक्स कर लिया है और अभी भी ये काफ़ी गर्म है। तो ये किचन की जो प्लेटफॉर्म है उस पर मैं थोड़ा सा घी लगा दे रही हूँ, जिससे ये बहुत ही आसानी से इस पर सेट हो जाएगा। आप इस प्रोसेस को किसी बर्तन में भी कर सकते हैं। और इस पर हम इस पट्टी के मिक्सचर को डाल देंगे।
किचन की प्लेटफॉर्म पे करना ये काम बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है। मुझे इस पर बहुत ही इजी लगता है, इसलिए मैं इस पर कर रही हूँ। आप किसी भी थाली में या फिर प्लेट में भी इसको जमा सकते हैं। और जो ये स्पैचुला पर लगा है उसको भी निकाल लेते हैं एक चम्मच की हेल्प से। इस तरीके से कुछ भी वेस्ट नहीं होने देना है हमें। तो ये हमने देखिए निकाल लिया है और अब इसको हम फैलाएंगे। तो ये बेलन पर भी थोड़ा सा हम घी लगा देते हैं जिससे ये चिपकेगा नहीं। और अभी ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है, तो आप देख सकते हैं थोड़ा बहुत चिपक रहा होगा क्योंकि ये काफ़ी गर्म है। जब सेट हो जाएगा और ठंडा होने लगेगा तो ये नहीं चिपकेगा। और इसको हमें पतला सा बेल लेना है और साइड साइड से ये देखिए फटने लगेगा, तो इसको आप सेट कर लीजिए ताकि ये बहुत ही इवन हो। ये देखिए इस तरीके से हमें इसको बेल लेना है। तो ये देखिए हमने बेल लिया है। अब इस पे हम निशान लगाएंगे। तो अभी भी ये गर्म है, इसी समय हमें इस पर निशान लगाना है कट के। तो चाकू से या फिर पिज़्ज़ा कटर की हेल्प से इस पर निशान लगा देंगे तो ये बहुत ही आसानी से, अगर ये ठंडे हो जाएंगे तो इन पर निशान नहीं बन पाएगा। तो ये देखिए हमने ये निशान लगा दिया है, छोटे-छोटे पीसेस में इसको हमने निशान लगा दिया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए, उसके बाद ही हम इसको निकालेंगे। तो ये देखिए आधे घंटे के बाद कितनी परफेक्ट हमारी ये देखिए चिक्की सेट हुई है, आप देख सकते हैं कितनी आसानी से निकल रही है। बहुत ही ज़्यादा क्रंची बनी है और ये देख के बहुत ही बढ़िया लग रहा है, बिल्कुल मार्केट जैसी ये लग रही है। और खाने में इसका टेस्ट तो बहुत अच्छा है और सर्दियों में तो इसे खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं। आपको भी पता होगा कि इसकी तासीर जो है वो गर्म होती है, तो ठंड में खाना बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है। आप देख सकते हैं मैं इसको आपको तोड़ के दिखाती हूँ कि कितनी ज़्यादा ये क्रंची बनी है और ये बिल्कुल भी दांतों पे नहीं चिपकेगी क्योंकि हमने इसको बहुत ही परफेक्टली बनाया है। तो इस रेसिपी को आप ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर भी ज़रूर क्लिक कीजिए जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मैं मिलूँगी मेरी अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।